नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका D11 teams YouTube channel में। आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Punjab Kings versus Delhi Capitals के बीच होने वाले आईपीएल 2024 यानी इंडियन प्रीमियर लीग 2024 के मैच नंबर दो की फैंटेसी की टीम और फैंटेसी क्रिकेट की प्रेडिक्शन के बारे में। देखो भाइयों, इस वीडियो के अंदर हम पंजाब किंग्स और दिल्ली कैपिटल्स के हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखेंगे, साथ ही हम लास्ट ईयर के हेड टू हेड रिकॉर्ड भी देखेंगे, जिसकी मदद से आप अच्छी खासी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम बना सकते हो। तो आप इस वीडियो को पूरा याद से देखिएगा और इस मैच में आपके लिए दिल्ली की तरफ से एक ट्रंप प्लेयर रह सकता है जो कि ऑलराउंडर परफॉर्मेंस दे सकता है, जिसका सिलेक्शन बहुत कम देखने को मिलेगा, तो वीडियो को मिस मत कीजिएगा। तो दोस्तों ये वाला मैच खेला जाएगा Maharaja Yadavindra Singh international stadium Mullanpur Chandigarh के ग्राउंड के ऊपर 23 मार्च को दोपहर को तीन बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा। देखो भाइयों, वीडियो में आगे बढ़ो उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज यार वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, आपको ऐसी कमाल कमाल की वीडियोस हर रोज मिलती रहेगी। वही देखो दोस्तों, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में हमारे Telegram का लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करना है और Telegram चैनल याद से ज्वाइन कर लेना है। टॉस होने के बाद pitch report, playing eleven, final teams, impact player कौन सा रहेगा, वो सब कुछ आपको Telegram पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके Telegram चैनल याद से ज्वाइन कर लो। तो भाइयों वीडियो की स्टार्टिंग करूं उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में आपके लिए है पांच सौ रुपए का गिव अवे और गिव अवे में पार्टिसिपेट करना बहुत ही आसान है। आपको कोई भी सिंपल एक या दो लाइन का कमेंट करना है और जिस भाई के कमेंट पे सबसे ज्यादा लाइक्स आएंगे ना वो जीतेगा 500। यानी या तो कोई इंटरेस्टिंग कमेंट करो कि बंदे आपके कमेंट को लाइक करें, या कोई भी रैंडम एक या दो लाइन का कमेंट करो और वीडियो का लिंक अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और उनको बोलो कि आपके कमेंट को लाइक करें। कुछ रूल और भी है गिव अवे के, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा देखना है, ये तीन रूल फॉलो करो और कोई भी रैंडम एक या दो लाइन का कमेंट करो, पाओ 500 जीतने का मौका। अब देखो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो मैच है ना वो खेला जाएगा बिल्कुल एक ब्रांड न्यू ग्राउंड के ऊपर, यानी बिल्कुल एक ब्रांड न्यू ग्राउंड है। इस ग्राउंड के ऊपर इससे पहले कोई भी मैच खेला नहीं गया है, तो इससे इसका पिच का अंदाजा लगा पाना काफी मुश्किल है। लेकिन यूजुअली अगर ब्रांड न्यू ग्राउंड है तो आप काफी हद तक एक बैटिंग ओरिएंटेड ट्रैक मान के चल सकते हो या काफी हद तक आप एक बैलेंस पिच मान के चल सकते हो। बाकी बिल्कुल ब्रांड न्यू ग्राउंड है, ये आप ग्राउंड की फोटो देख सकते हो। इस ग्राउंड के ऊपर ये पहला ही मैच है, यानी इनॉग्रल मैच है, तो हो सकता है पिच कैसी रहेगी वो हमें टॉस के वक्त पता चलेगी और वो मैं आपको Telegram पे बता पाऊंगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है। रिकॉर्ड कुछ है नहीं क्योंकि बिल्कुल ब्रांड न्यू ग्राउंड है।
अब देखो दोस्तों, हम देख लेते हैं पंजाब किंग्स की आपको क्या पॉसिबल प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है इस मैच के अंदर और कौन सा प्लेयर इंपैक्ट प्लेयर रह सकता है। देखो यार ये प्रिडिक्टेड प्लेइंग है, प्लेइंग इलेवन है, अगर कोई चेंज होता है तो वो हम बाद में डिस्कस कर लेंगे। पंजाब की तरफ से शिखर धवन और Prabhsimran Singh high chance opener, तीन नंबर पे जॉनी बेयरस्टो, ये तीन प्लेयर हो गए इनकी तरफ से टॉप ऑर्डर के बैट्समैन। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Liam Livingstone, Jitesh Sharma, Sam Curran, Shashank Singh और हरप्रीत बरार तक बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की अगर हम बात करें तो आपको इनकी तरफ से हर्षल पटेल एक बॉलर, कगिसो रबाडा दूसरा बॉलर, अर्शदीप सिंह तीसरा, राहुल चार चौथा, हरप्रीत बराड़ पांचवा, उसके बाद सैम करन छठा बॉलर और लियाम लिविंगस्टन सातवां बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिल सकता है। इनकी टीम यहाँ पे एक चेंज कर सकती है, जॉनी बेयरस्टो की जगह सिकंदर रजा को भी मौका दे सकती है, ये एक पॉसिबल चेंज हो सकता है इनकी तरफ से। अगर जॉनी बेयरस्टो की जगह सिकंदर रजा खेलते हैं फिर इनकी तरफ से प्लेइंग इलेवन में अथर्व ताइडे नाम के एक प्लेयर आ सकते हैं। बाकी देखो दोस्तों, आपको पता है शिखर धवन एक सेफ ऑप्शन है, मैक्सिमम लेंगे। उसके बाद लियाम लिविंगस्टोन भी एक सेफ ऑप्शन है, जितेश शर्मा भी एक सेफ ऑप्शन है, सैम करन भी एक सेफ ऑप्शन है। उसके अलावा कगिसो रबाडा और अर्शदीप सिंह भी आपको एक सेफ ऑप्शन देखने को मिलेंगे। हालांकि प्रभसिमरन सिंह एक ऐसे प्लेयर है जिन्होंने दिल्ली के खिलाफ एक शतक भी लगाया हुआ है। उसके अलावा देखो तो यहाँ पे शशांक सिंह एक हिटर है। उसके अलावा हरप्रीत बराड़ एक ऐसे प्लेयर जिन्होंने दिल्ली के खिलाफ एक मैच में चार विकेट भी निकाले हुए हैं, लास्ट ईयर निकाले थे ये, तो ये चीज ध्यान रखना। बाकी अब मैं आपको इनके इंपैक्ट प्लेयर बता देता हूं। अगर यहाँ पे पंजाब की टीम पहले करती है बॉलिंग फिर तो इनका इंपैक्ट प्लेयर मोस्ट प्रोबेबली कौन होगा, वो होगा प्रभसिमरन सिंह, जो सेकंड इनिंग में बैटिंग करने आ जाएंगे। फिर इस प्लेयर का सिलेक्शन और भी कम रहेगा। अगर यहाँ पे पंजाब की टीम पहले बैटिंग करती है फिर इनका impact player most probably Rahul Chahar रहेगा, जो सेकंड इनिंग में बॉलिंग करने आ जाएगा। बाकी अगर यहाँ पे जॉनी बेयरस्टो की जगह सिकंदर रजा खेलते हैं फिर सिकंदर रजा तीन या चार नंबर में बैटिंग करने आ सकते हैं। तो ये मोस्ट प्रोबेबली आपको इनकी तरफ से प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है। अब देखो दोस्तों, अगर हम दिल्ली कैपिटल्स की बात करें तो दिल्ली के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी ये है कि ऋषभ पंत की वापसी हो रही है इस मैच से, जो कि कप्तानी भी करेंगे और विकेट कीपिंग भी करेंगे। दिल्ली की तरफ से पृथ्वी शॉ और डेविड वार्नर ओपनर, तीन नंबर पे मिचेल मार्श, ये तीन प्लेयर हो गए इनकी तरफ से टॉप ऑर्डर के बैट्समैन। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो ऋषभ पंत, ट्रिस्टन स्टब, अक्षर पटेल, सुमित कुमार और ललित यादव तक बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की बात करें तो कुलदीप यादव एक बॉलर, मुकेश कुमार दूसरा, एनरिक नोकिया तीसरा, खलील अहमद चौथा, उसके बाद अक्षर पटेल पांचवा बॉलर, मिचेल मार्श छठा बॉलिंग ऑप्शन, और अगर ललित कुमार खेलते तो ललित कुमार सातवां बॉलिंग ऑप्शन रहेगा। लेकिन most important player Sumit Kumar एक ऐसा प्लेयर इनकी तरफ से जो राइट हैंडेड बैटर है और राइट आर्म मीडियम पेसर भी है, और रिसेंटली जिनका प्रैक्टिस सेशन था ना उसके अंदर सबसे आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस थी सुमित कुमार की। यानी एक टाइप से आप कह सकते हो कि सुमित कुमार इनकी तरफ से हार्दिक पांड्या वाला रोल में आपको देखने को मिल सकता है। जैसे हार्दिक पांड्या टीम इंडिया के लिए जो रोल प्ले करते हैं ना बैटिंग प्लस बॉलिंग, वो रोल सुमित कुमार कर सकता है। और सुमित कुमार ने अब तक आईपीएल का कोई मैच नहीं खेला है, पहला मैच रहेगा ग्रैंड लीग का ट्रंप प्लेयर रहेगा, और रिस्क लेने वालों के लिए अगर खेलता है और बैटिंग बॉलिंग दोनों करता है तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी वाला टारगेट भी रह सकता है ग्रैंड लीग के अंदर। बाकी देखो दोस्तों, इनका इंपैक्ट प्लेयर अगर मैं आपको बताऊं, अगर इनकी टीम पहले करती है बॉलिंग तो उस केस में पृथ्वी शॉ सेकंड इनिंग में इनकी तरफ से बैटिंग करने आ जाएंगे एज ए इंपैक्ट प्लेयर। और अगर इनकी टीम करती है पहले बैटिंग, उस केस में खलील अहमद और मुकेश कुमार में से कोई एक इनकी तरफ से सेकंड इनिंग में बॉलिंग करने आ जाएगा। बाकी इनकी तरफ से डेविड वार्नर है, मिचेल मार्श है, ऋषभ पंत है, तीनों सेफ ऑप्शन है, पृथ्वी शॉ ग्रैंड लीग की डिफरेंशियल। उसके बाद अक्षर पटेल सेफ है, उसके बाद कुलदीप यादव सेफ है, एनरिक नोकिया सेफ है, लेकिन सुमित कुमार के ऊपर अपना ध्यान थोड़ा ज्यादा रखना, ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग के अंदर ट्रम्प निकल के आ सकता है। बाकी देखो दोस्तों मोस्ट प्रोबेबली यही है कि इनकी तरफ से आपको यही प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी। अब देखो दोस्तों लास्ट ईयर का थोड़ा रिकॉर्ड देख लेते हैं। लास्ट ईयर यानी आईपीएल 2023 के अंदर पंजाब किंग्स और दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने दो हेड टू हेड मैच खेले थे, जिसमें पहले हेड टू हेड मैच में पंजाब की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ सड़सठ रन बनाए सात विकेट पे और, और दिल्ली की टीम एक छत्तीस रन बना पाई आठ विकेट पे और पंजाब किंग्स की टीम ने इकतीस रनों से वो मैच जीत लिया था। उस मैच में अगर हम पंजाब के टॉप प्लेयर की बात करें ना तो प्रभसिमरन सिंह ने एक सौ तीन रन बनाए, हरप्रीत बराड़ ने चार विकेट लिए, राहुल चार को दो विकेट मिले और नाथन एलिस को दो विकेट मिले। ये प्लेयर थे टॉप परफॉर्मर। अब यहाँ पे देखो हर हरप्रीत बराड़ उसमें कप्तान बने थे फैंटेसी के अंदर और प्रभसिमरन सिंह वाइस कप्तान, यानी ये दोनों कप्तान वाइस कप्तान बने थे उस मैच के अंदर, दोनों का सिलेक्शन कम है। उसके बाद अगर उस मैच में हम बात करें दिल्ली की तरफ से तो डेविड वार्नर ने चौवन रन बनाए, अक्षर पटेल को एक विकेट मिला, कुलदीप यादव को एक विकेट मिला और ईशांत शर्मा ने दो विकेट निकाले थे। वहीं देखो दोस्तों दूसरे मैच के अंदर क्या हुआ, दूसरे मैच में दिल्ली की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए दो सौ तेरह रन बनाए दो विकेट पे, पंजाब एक सौ अठानवे रन बना पाई आठ विकेट पे और दिल्ली की टीम पंद्रह रनों से मैच जीत गई। उस मैच में अगर हम दिल्ली के टॉप प्लेयर की बात करें तो डेविड वार्नर ने छियालीस रन बनाए, पृथ्वी शॉ ने चौवन, राइली रोसो उस टाइम खेलते थे उन्होंने बयासी रन बनाए, इस बार राइली रोसो नहीं है। अक्षर पटेल को एक विकेट मिला, एनरिक नोकिया ने दो विकेट लिए और ईशांत शर्मा को दो विकेट मिले। वहीं उस मैच के अंदर अगर हम पंजाब की तरफ से बात करें तो प्रभसिमरन सिंह ने बाईस रन बनाए, लियाम लिविंगस्टोन ने चौरानवे रन बनाए और सैम करन ने दो विकेट लिए और ग्यारह रन बनाए। ये आपको लास्ट ईयर के दोनों हेड टू हेड मैचों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है, जिसमें बाकी तो सब कुछ सेफ है। एक यहाँ पे देखो प्रभसिमरन सिंह और हरप्रीत बराड़ दो डिफरेंशियल प्लेयर है पंजाब की तरफ से, जो लास्ट ईयर दो, दोनों में से एक मैच में प्रभसिमरन सिंह तो दोनों मैचों में ड्रीम टीम में आए थे, आ, बाकी हरप्रीत बराड़ एक मैच में चार विकेट निकाल के वाइस कप्तान बना था। उसके अलावा ईशांत शर्मा ने दोनों मैचों में दो दो विकेट निकाले थे दिल्ली की तरफ से, तो ईशांत शर्मा भी आपको अगर खेलता है तो ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल रह सकता है। बाकी ईशांत शर्मा के खेलने के चांस थोड़े कम है। बाकी ये आपको लास्ट ईयर के हेड टू हेड रिकॉर्ड देखने को मिल रहे हैं, आप इससे भी आइडिया लेके टीम बना सकते हो। तो भाइयों वीडियो में आगे बढ़े और डिटेल में रिकॉर्ड देखें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी तक अगर आपने माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड नहीं किया ना तो डाउनलोड कर लो यार, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। माई इलेवन सर्कल ऐप पे इस साल इंडियन प्रीमियर लीग के अंदर फर्स्ट प्राइज एक करोड़ से स्टार्ट है मेगा लीग के अंदर। एक करोड़ हो सकता है, दो करोड़ हो सकता है, तीन करोड़ भी हो सकता है, बस मिनिमम स्टार्टिंग एक करोड़ से है और कंपटीशन भी काफी कम है। और साथ ही देखो दोस्तों अगर आप अभी डिस्क्रिप्शन के लिंक से my eleven circle app download करते हो ना तो आप एक रुपए में ज्वाइन कर सकते हो स्टार्टिंग की दो टीम इस एक करोड़ वाले कॉन्टेस्ट में, अगर आप अभी हमारे लिंक से डाउनलोड करते हो। उसके अलावा देखो दोस्तों यहाँ पे 22 से 26 मार्च तक 10 एसयूवी विनर निकलेंगे हर रोज, यानी स्टार्टिंग के चार पांच मैचों के अंदर हर रोज 10 एसयूवी विनर निकलेंगे। उसके अलावा देखो दोस्तों आपको पंद्रह सौ रुपए का ज्वाइनिंग बोनस मिलेगा और अगर आप हमारा कूपन कोड यूज करते हो डी ई टी ट्वेंटी और फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करते हो ना तो आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। देखो सिंपल सी बात है, स्टार्टिंग प्राइस है एक करोड़, उससे ऊपर ही ऊपर जाएगा, कंपटीशन कम है। उसके अलावा एक रुपए में ज्वाइन कर सकते हो अगर आप डिस्क्रिप्शन के लिंक से डाउनलोड करते हो My11Circle App. उसके अलावा दस एसयूवी विनर निकलेंगे, पंद्रह सौ का बोनस है। और अगर आप फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करते हो और हमारा coupon code D E T twenty use करते हो ना तो उस केस के अंदर आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा फर्स्ट डिपॉजिट पे। तो कमाल की ऐप है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करो, My11Circle App डाउनलोड करो और खेलना स्टार्ट करो। तो भाई वीडियो में आगे बढ़ते हो और अब हम हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देख लेते हैं। मैं ये प्लेइंग इलेवन मान के चला हूं पंजाब की, यहाँ पे मेरे को थोड़ी सी कंफ्यूजन है कि जॉनी बेयरस्टो और सिकंदर रजा में से कोई एक खेल पाएगा, जो भी खेलेगा उसको हमें टीम में रखना पड़ सकता है। अब देखो दोस्तों हमारे पास सबसे पहला नाम पंजाब किंग्स की तरफ से शिखर धवन, लेफ्टी बैट्समैन है, ओपनिंग करने आते हैं। दिल्ली के खिलाफ अपने कैरियर में चार मैचों में पैंतीस रन बनाए हैं, आठ पॉइंट आठ की एवरेज से। इस ग्राउंड के ऊपर तब तक कोई मैच खेला नहीं क्योंकि ब्रांड न्यू ग्राउंड है। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो सत्रह जीरो सात सत्तावन तीस ये आपको रिसेंट लास्ट आईपीएल की फॉर्म देखने को मिल रही है और पिछले एक साल से इस प्लेयर ने कोई क्रिकेट नहीं खेला है। सिलेक्शन अच्छा खासा रहेगा, सेफ ऑप्शन है टीम में रखने का, लेकिन ग्रैंड लीग के अंदर अगर रिस्क लो तो दो पॉइंट है। एक तो दिल्ली के खिलाफ आठ पॉइंट आठ की एवरेज है, एवरेज खराब है, और दूसरा लास्ट एक साल से कोई क्रिकेट नहीं खेला है और मेरे हिसाब से मोस्ट प्रोबेबली इस प्लेयर को एनरिक नोकिया से थोड़ा खतरा रह सकता है। उसके बाद हमारे पास है परम सिमरन सिंह, राइटी बैट्समैन है, ओपनिंग करने आता है। ये है कम सिलेक्शन वाला प्लेयर, इस प्लेयर का सिलेक्शन थोड़ा कम रहेगा। अगर हम दिल्ली के खिलाफ बात करें तो अपने कैरियर में तीन मैचों में एक सौ सैंतीस रन बनाए हैं पैंतालीस पॉइंट सात की एवरेज से, और इन्हीं एक सौ सैंतीस में से एक मैच में एक शतक भी है जिसके अंदर ये प्लेयर फैंटेसी के अंदर कप्तान भी बना था। अगर हम बात करें तो टी ट्वेंटी रिसेंट कोई मैच नहीं खेला है लास्ट के एक दो महीने में, लेकिन डोमेस्टिक क्रिकेट खेला जिसके अंदर चौबीस रन एंड दो रन, अठारह बारह रन आठ रन, एक सौ इकहत्तर रन, इकतीस रन, उन्नीस रन, इक्कीस रन। डोमेस्टिक के अंदर काफी अच्छा रिकॉर्ड है, एक सौ तीन रन बनाए थे लास्ट ईयर दिल्ली के खिलाफ एक मैच के अंदर। अगर रिस्क लो तो ग्रैंड लीग के अंदर रखा जा सकता है। उसके बाद हमारे पास है जॉनी बेयरस्टो, राइटी बैट्समैन है, तीन नंबर बैटिंग करने आते हैं। दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ छह मैचों में दो सौ सत्रह रन, छत्तीस पॉइंट दो की एवरेज से। रिसेंट की बात करें तो टी ट्वेंटी इस प्लेयर ने भी नहीं खेला रिसेंट में कोई, दो तीन महीने, पिछले दो तीन महीने में कोई टी ट्वेंटी मैच नहीं खेला, लेकिन रिसेंटली टेस्ट मैच खेल के आया, इंडिया के खिलाफ ही खेला था जिसके अंदर एवरेज ही परफॉर्मेंस था। लेकिन जॉनी बेयरस्टो का छत्तीस पॉइंट दो का एवरेज है दिल्ली के खिलाफ, अगर रिस्क लो तो ग्रैंड लीग के अंदर रखा जा सकता है। यानी जॉनी बेयरस्टो और प्रभसिमरन सिंह अगर रिस्क लो तो ग्रैंड लीग के अंदर रखा जा सकता है। शिखर धवन एक सेफ ऑप्शन है, आप चाहो तो मैक्सिमम टीमों में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा हमारे पास है Liam Livingstone, right handed batsman है, कभी कभार लेग ब्रेक कभी कभार ऑफ ब्रेक बॉलिंग कर लेते हैं, चार नंबर बैटिंग करने आते हैं। दिल्ली के खिलाफ अपने करियर में छह मैचों में एक सौ अठारह रन है, सोलह पॉइंट नौ की एवरेज और तीन विकेट है। अगर हम रिसेंट फॉर्म की बात करें तो तीस रन एक विकेट, उसके बाद छह रन एक विकेट, उसके बाद बारह रन तीन रन। देखो यार आउटस्टैंडिंग प्लेयर है, तगड़ा हिटर है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकता है। टीम के अंदर मैं रखने वाला हूँ, चाहो तो वाइस कप्तान भी बना सकते हो कुछ टीमों के अंदर। उसके बाद हमारे पास है सिकंदर राजा। देखो मैंने आपको भी बताया था जॉनी बेयरस्टो और सिकंदर रजा में से कोई एक खेलेगा। सिकंदर रजा खेलता है तो righty batsman off break bowler पांच छह नंबर बैटिंग करने आ सकता है। दिल्ली के खिलाफ अपने करियर में एक मैच में ग्यारह रन और कोई विकेट नहीं है। अगर हम रिसेंट फॉर्म की बात करें तो छह रन जीरो विकेट, बाईस रन एक विकेट, चार रन जीरो विकेट, सत्रह रन एक विकेट, एक रन एक जीरो विकेट। देखो अगर ये प्लेयर अगर खेलता है तो फिर मैं इसको पक्का पक्का टीम में रखूंगा, यानी सिकंदर रजा अगर खेलता है तो मैं हंड्रेड परसेंट इसको टीम के अंदर रखने वाला हूँ। उसके बाद हमारे पास है Jitesh Sharma, righty batsman wicket keeper है, छह नंबर बैटिंग करने आता है। दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ चार मैचों में इक्यासी रन है, बीस पॉइंट दो के एवरेज से। अगर हम बात करें रिसेंट फॉर्म की तो जीरो इकतीस चार एक बारह ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की फॉर्म है जो रिसेंट में इसने खेले थे। लास्ट ईयर आईपीएल के अंदर कमाल का परफॉर्मेंस था। लास्ट ईयर जितेश शर्मा का ऐसा परफॉर्मेंस था, अगर इसको पांच बॉलें मिल रही है तो पांच बॉलों में से तीन बॉलों पर छक्के मार के फैंटेसी की टीम में अपनी जगह बना पा रहा है। तो इस साल भी हम यही उम्मीद करेंगे इससे, इस प्लेयर को भी टीम में रखा जा सकता है। उसके बाद हमारे पास है Sam Curran, lefty batsman, left arm fast medium pacer है। दिल्ली के खिलाफ सात मैचों में छियासी रन, चौदह पॉइंट तीन की एवरेज और आठ विकेट है। रिसेंट फॉर्म सात रन दो विकेट, सत्रह रन दो विकेट, तीन रन एक विकेट, बाईस रन एक विकेट। रिसेंट फॉर्म भी आउटस्टैंडिंग है, ये सेफ कैप्टनसी का भी ऑप्शन निकल के आ सकता है, लेकिन डिपेंड करता है पंजाब की टीम इस प्लेयर से कितने ओवर की बॉलिंग करवाती है। लास्ट ईयर सैम करन का रिकॉर्ड उस लेवल का नहीं था, लेकिन इस साल उम्मीद कर सकते हैं कि ये प्लेयर और अच्छा परफॉर्म करेगा। उसके बाद हमारे पास पंजाब की तरफ से शशांक सिंह, राइटी बैट्समैन है। दिल्ली के खिलाफ एक मैच में दस रन है सिर्फ। रिसेंट फॉर्म में कोई टी ट्वेंटी मैच नहीं खेला है, लेकिन शशांक सिंह की एक खास बात क्या है कि बॉल का अच्छा स्ट्राइकर है, अच्छे जोर से हिट लगाता है बॉल को, लोअर मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करने आएगा। उसके बाद हमारे पास है Harshal Patel, right arm fast medium pacer है। दिल्ली के खिलाफ पांच मैचों में पांच विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात करो तो लिस्ट ए के मैच खेल के आया रिसेंट में, तीन विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, एक विकेट है। डेथ ओवर स्पेशलिस्ट बॉलर माना जाता है, यानी अगर पंजाब की टीम पहले बॉलिंग करे तो ये प्लेयर मस्ट पिक रहेगा और मोस्ट इंपॉर्टेंट भी रह सकता है। उसके बाद हमारे पास है Arshdeep Singh, left arm fast medium pacer है। दिल्ली के खिलाफ छह मैचों में चार विकेट है। रिसेंटली ये प्लेयर अगर हम बात करें ना तो तीन विकेट, जीरो विकेट, चार विकेट, एक विकेट, पांच विकेट। रिसेंट फॉर्म काफी आउटस्टैंडिंग है अर्शदीप सिंह की, इसलिए इस प्लेयर को मैं मेरी मैक्सिमम टीमों में रखने की कोशिश करूंगा। इस प्लेयर से मेरे को बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन भी है इस सीजन के अंदर। उसके बाद हमारे पास है Harpreet Brar, lefty batsman, left arm orthodox spinner है। दिल्ली के खिलाफ पांच मैचों में पांच विकेट और जिसमें से एक मैच में चार विकेट लास्ट ईयर निकाल के फैंटेसी के अंदर वाइस कप्तान बना था प्लेयर। रिसेंट फॉर्म देखो, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, चार विकेट, एक विकेट, तीन विकेट। इस प्लेयर पे ध्यान रखना, अगर स्पिनर को मदद होती है फिर इस प्लेयर को टीम में भी रखना और चाहो तो कप्तान वाइस कप्तान बनाने का रिस्क भी ले सकते हो। बहुत कम बंदे ध्यान देंगे, ये ऐसा प्लेयर अगर दो तीन ओवर में ही पूरी टीम को साफ कर सकता है। उसके बाद हमारे पास है Kagiso Rabada, right arm fast medium pacer है, बताने की जरूरत है नहीं, इस प्लेयर को टीम में रखूंगा, मस्ट पिक प्लेयर है। रिसेंट फॉर्म देख लो थोड़ी खराब है, वेन्यू पे भी रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन आ, मैं इस प्लेयर को अपनी टीम में रखूंगा।
उसके बाद हमारे पास है राहुल चार। देखो राहुल चार लेग ब्रेक स्पिनर है। लास्ट ईयर पता है क्या, राहुल चार को ज्यादा ओवर की बॉलिंग नहीं दी जाती थी, इसलिए मेरा थोड़ा डाउट है राहुल चार के ऊपर। लेकिन अगर प्रॉपर स्पिन फ्रेंडली ट्रैक होता है उसमें राहुल चार चमक सकता है। बाकी मेरे को लगता नहीं कि पंजाब का जो ट्रैक होगा, पिच होगी, वो इतनी स्पिन फ्रेंडली होगी। ऐसे में राहुल चार के ऊपर अभी तक इतना फोकस करके मैं नहीं चल रहा। ये आपको मोस्ट प्रोबेबली किसकी प्लेइंग इलेवन देखने को मिल रही है पंजाब की। कुछ प्लेयर और अगर अथर्व ताइडे खेलते हैं, मान लेते हैं सिकंदर रजा खेलते हैं, तो तीन नंबर पे अथर्व ताइडे बैटिंग करने आ सकते हैं। चौवालीस मैचों में बारह सौ उनतीस रन है, दस विकेट है, काफी अच्छा प्लेयर है, इसको ग्रैंड लीग में मौका दिया जा सकता है। उसके अलावा देखो नाथन एलिस अगर खेलता है बाई चांस, मान लेते हैं ना जोनी बेरिस्टो खेले और ना ही खेले आपका क्या बोलते हैं ये सिकंदर रजा, तो उस केस में नाथन एलिस खेल सकता है। फिर ये डेथ में बॉलिंग करने आएगा, इसको टीम में रखा जा सकता है, right arm fast medium pacer है। बाकी और प्लेयर मेरे को कोई खेलता हुआ नहीं दिख रहा। बाकी यहाँ पे आप सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देख सकते हो। वैसे यहाँ की तरफ से राइले रोसो भी लास्ट ईयर एक हेड टू हेड मैच में बयासी चौरासी रन भी बनाए थे, लेकिन इस प्लेयर की जगह भी बनती नहीं दिख रही। अथर्व ताइडे है, ऋषि धवन खेल सकते हैं शशांक सिंह की जगह, उसके अलावा नाथन एलिस है। तो ये तीन चार प्लेयर जिनके ऊपर आप और ध्यान रखना, अगर प्लेइंग इलेवन में बाई चांस इंक्लूड हो तो टीम में रखने की कोशिश कर सकते हो कुछ टीमों में। ये आपको पंजाब किंग्स से सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। अब देखो दोस्तों हम दिल्ली कैपिटल्स के प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। मैं ये प्रोबल प्लेइंग इलेवन मान के चलाऊं जो मैंने आपको ऑलरेडी पीछे बता दी थी। अब दिल्ली की तरफ से सबसे पहला नाम है डेविड वार्नर, लेफ्टी बैट्समैन है। अगर हम बात करें तो पंजाब के खिलाफ अपने कैरियर में छह मैचों में एक सौ निन्यानवे रन बनाए उनतालीस पॉइंट आठ की एवरेज से। रिसेंट फॉर्म इकतीस रन, इक्यासी रन, बाईस रन, सत्तर रन, एक ग्यारह रन, डिसेंट फॉर्म है, टीम के अंदर रखा जा सकता है, बैटिंग से एक अच्छा कॉन्ट्रीब्यूट कर सकता है। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से पृथ्वी शॉ, राइटी बैट्समैन है, पंजाब के खिलाफ चार मैचों में एक सौ छियासठ रन बनाए इकतालीस पॉइंट पांच की एवरेज से। रिसेंट में कोई टी ट्वेंटी मैच नहीं खेला, रिसेंट में डोमेस्टिक खेल के आया है जिसमें छियालीस और ग्यारह रन, तैंतीस और सतासी रन, तीस रन, एक सौ उनसठ और पैंतालीस run, domestic test first class खेल गया है, जिसके अंदर ये आपको रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। आपको एक बात बता दूं, वैसे तो पृथ्वी शॉ का सिलेक्शन थोड़ा कम होगा, तो ये एक तो ये प्लेयर हो गया ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल। दूसरी सबसे बड़ी बात, अगर दिल्ली की टीम पहले करती है बॉलिंग और पृथ्वी शॉ को ये डाल देते हैं इंपैक्ट वाले स्लॉट में, जो कि मोस्ट प्रोबेबली सेकंड इनिंग में फिर बैटिंग करने आ जाएगा, उस केस में इसका सिलेक्शन और भी कम रहेगा। तो इस प्लेयर को आप उस केस के अंदर ग्रैंड लीग के अंदर याद से मौका दे सकते हो, कुछ टीमों के अंदर ये कमाल कर सकता है। उसके बाद हमारे पास है Mitchell Marsh, righty batsman, right arm medium pacer, तीन नंबर बैटिंग करने आता है। पंजाब किंग्स के खिलाफ दो मैचों में छियासठ रन, तैंतीस का एवरेज, कोई विकेट नहीं है। रिसेंट फॉर्म देख लो, छब्बीस रन एक विकेट, बहत्तर रन एक विकेट, सत्रह रन, उनतीस रन और सोलह रन। मिचेल मार्श बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकता है, इसलिए टीम में भी रखा जाएगा और चाहो तो कप्तान वाइस कप्तान भी बना सकते हो। उसके बाद हमारे पास है ऋषभ पंत, लेफ्टी बैट्समैन है, चार नंबर बैटिंग करने आता है। लास्ट एक डेढ़ साल से ऋषभ पंत ने कोई क्रिकेट नहीं खेला है, ये इस प्लेयर की वापसी है। तो वैसे तो मन तो कर रहा है कि इस प्लेयर को मैक्सिमम टीमों में रखूं, लेकिन लास्ट 1.5 ईयर से इस प्लेयर ने कोई भी क्रिकेट नहीं खेला। या तो हो सकता है पहले मैच में धमाका उठा दे, या हो सकता है फ्लॉप भी हो जाए, तो उस हिसाब से आप अपना एडजस्टमेंट कर लेना कि आपको रखना है नहीं रखना।
उसके बाद हमारे पास है ट्रिस्टन स्टब, राइटी बैट्समैन है। ट्रिस्टन स्टब की रिसेंट फॉर्म देख लो, सत्ताईस रन, पंद्रह रन एक विकेट, सोलह रन एक विकेट, छप्पन रन, चौदह रन। देखो डोमेस्टिक के अंदर देखो ट्रिस्टन स्टब वैसे तो हार्ड हिटर है बॉल का, लेकिन रिसेंटली एक डोमेस्टिक मैच के अंदर 302 रन भी बनाए इसने। साउथ अफ्रीका का फर्स्ट क्लास क्रिकेट है ना, उसके अंदर एक मैच में रिसेंटली 302 रन भी बना के आया है, ध्यान रखना ये बात। उसके बाद हमारे पास है Axar Patel, lefty batsman, left arm orthodox spinner है। पंजाब के खिलाफ पांच मैचों में अठारह रन और सात विकेट है। रिसेंटली दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट है। डोमेस्टिक के अंदर भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। इस प्लेयर को मैं टीम के अंदर रखना चाहूंगा और अगर स्पिन ओरिएंटेड ट्रैक हो तो कप्तानी वाइस कप्तानी का दावेदार भी रह सकता है, क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करेगा। उसके बाद हमारे पास है सुमित कुमार। देखो यार ये प्लेयर ना righty batsman, right arm medium pacer, recently कोई टी ट्वेंटी की फॉर्म नहीं क्योंकि खेला ही नहीं, इस ग्राउंड पे भी कोई मैच नहीं खेला और पंजाब के खिलाफ भी कोई मैच नहीं खेला। लेकिन देखो डोमेस्टिक के अंदर दो और अठारह रन और चार विकेट, छियासी रन तीन विकेट, उन्नीस और सैंतीस रन दो विकेट, तेरह और छह रन तीन विकेट। डोमेस्टिक के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस है। और रिसेंटली इनका जो नेट प्रैक्टिस सेशन था ना इसका दिल्ली का, उसके अंदर ये बेस्ट स्ट्राइकर ऑफ बॉल था। ये छह सात नंबर बैटिंग करने आएगा और ये नई बॉल से भी अच्छी बॉलिंग कर सकता है, तो पावर प्ले में इसको बॉलिंग दी जा सकती है। मतलब right handed batsman, right arm medium pacer, एक टाइप से आप हार्दिक पांड्या वाला लेवल तो नहीं, लेकिन उस टाइप का प्लेयर मान के चल सकते हो। अगर चमकता है तो पहले मैच में किसी को पता नहीं होगा सुमित कुमार का, कोई ध्यान में नहीं देगा सुमित कुमार के ऊपर, ये चीज ध्यान रखना, मैं बार बार कह रहा हूं। अगर चमकता है तो, क्योंकि डेब्यू के अंदर परफॉर्म करना थोड़ा मुश्किल चांस होता है कि पहला ही मैच खेले परफॉर्म कर दे, लेकिन याद रखना सुमित कुमार ट्रंप रह सकता है थ्रू आउट द सीजन. अगर पहले मैच में चल गया ना तो उसके बाद लगातार दिल्ली की टीम इस प्लेयर को यूज करेगी, ध्यान रखना। ग्रैंड लीग की एक टीम में मैं इसको कप्तान बना के चलूंगा अगर ये खेलेगा तो। उसके बाद हमारे पास है Lalit Yadav, right handed batsman, off break bowler है। देखो ललित यादव का कोई रिकॉर्ड खास हमें देखने को अभी तक नहीं मिल रहा है। उसके बाद हमारे पास है Kuldeep Yadav, left arm chinaman spinner है। पंजाब के खिलाफ चार मैचों में पांच विकेट है। रिसेंट देख लो, एक विकेट, पांच विकेट, एक विकेट, दो wicket, zero wicket, decent form है। ये टेस्ट मैच की फॉर्म भी आप मान के चल सकते हो, रिसेंट में टेस्ट मैच ही खेल के आया। उसके बाद हमारे पास है Mukesh Kumar, right arm fast medium pacer है। देखो मुकेश कुमार है ना, अगर दिल्ली की टीम पहले करती है बॉलिंग फिर डेथ में बॉलिंग करने आएगा, फिर इंपॉर्टेंट रहेगा। सेकंड बॉलिंग में इतना प्रेफर नहीं करूंगा मुकेश कुमार को। उसके बाद हमारे पास है Anrich Nortje, must pick player है, बैटिंग पावर प्ले और डेथ दोनों में बॉलिंग करने आएगा, इस प्लेयर को मैं टीम में रखने वाला हूं। उसके बाद हमारे पास है Khaleel Ahmed, left arm fast medium pacer है। देखो खलील अहमद का सिलेक्शन कम रहेगा, डोमेस्टिक के अंदर तीन विकेट, एक विकेट, चार विकेट, एक विकेट, डिसेंट फॉर्म है। इस प्लेयर को भी आप चाहो तो टीम के अंदर रख सकते हो। पंजाब के खिलाफ छह मैचों में छह विकेट है, यानी खलील अहमद आपके लिए ग्रैंड लीग का ट्रम्प या डिफरेंशियल पिक रह सकता है। मैं कुछ टीमों में ट्राई करने की कोशिश भी करूंगा।
उसके बाद देखो, ये देखो दोस्तों आपको दिल्ली के मैक्सिमम प्लेयरों के रिकॉर्ड देखने को मिल रहे हैं। उसके बाद रिकी भुवी इनकी तरफ से एक प्लेयर है, काफी अच्छा प्लेयर है, बैटिंग प्लस से कंट्रीब्यूट कर सकता है। कुमार कुशाग्रा इनकी तरफ से एक विकेट कीपर है जिसको शायद खेलने का मौका ना मिले। अभिषेक पोरेल भी विकेट कीपर है। साई होप अगर खेलता है ट्रिस्टन स्टब्स की जगह तो इंपॉर्टेंट रह सकता है। यश डुल को शायद मौका नहीं मिलेगा। स्वस्तिक चिकारा है, काफी अच्छी बैटिंग कल कर लेता है। ईशांत शर्मा का मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, लास्ट ईयर दोनों हेड टू हेड मैचों में दो दो विकेट निकाले थे। अगर बाई चांस मुकेश कुमार या खलील अहमद में से कोई ना खेले और ईशांत शर्मा खेले तो इस प्लेयर पर ध्यान रखना। उसका जैक फ्रासर मैकग्रुक खेल सकता है, ये प्लेयर अच्छा है। ये अगर ट्रिस्टन स्टब्स की जगह खेलता है तो इसको टीम में ट्राई कर लेना। जैक फ्रासर मैकग्रुक हो सकता है खेले तो तीन नंबर बैटिंग करने आ जाए। ऐसा भी हो सकता है इनकी टीम जैक फ्रासर मैकग्रुक से तीन नंबर बैटिंग करवा के और मिचेल मार्श को चार नंबर बैटिंग करने भेज दे। ये चीज ध्यान रखना, ये प्लेयर थोड़ा डिफरेंशियल रह सकता है। बाकी और कोई प्लेयर खेलेगा नहीं, अगर खेलेगा तो टेलीग्राम बता दूंगा। ये बाकी इनके बेंच वाले प्लेयरों का आप रिकॉर्ड यहाँ पे देख सकते हो। अब देखो दोस्तों, हम करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज की बात, हम करते हैं टीम की बात। देखो मैंने सबसे पहले यहाँ पे एक सेफ टीम बनाई है। विकेट कीपर में ऋषभ पंत और जितेश शर्मा, बैटिंग में डेविड वार्नर और शिखर धवन, ऑलराउंडर में मिचेल मार्श, सैम करन और लियाम लिविंगस्टोन, बॉलिंग में अर्शदीप सिंह, कुलदीप यादव, कागिसो रबाडा और एनरिक नोकिया को लिया है मैंने। यह बिल्कुल सेफ टीम। इस टीम में कप्तान में मिचेल मार्श के साथ जा रहा हूँ, वाइस कप्तान में यहाँ पे try and tested Sam Curran के साथ जा रहा हूँ। ये है मेरी फर्स्ट टीम जो कि थोड़ा सेफ टीम है। एक चीज हो सकता है अगर सैम करन बाई चांस ना खेले, सिकंदर रजा खेले तो मैं वो इस कैप्टनसी सिकंदर रजा को दे सकता हूँ। मतलब अगर कोई चेंज होगा उस हिसाब से मैं वाइस कैप्टनसी चेंज कर दूंगा, वो मैं आपको फाइनल टेलीग्राम पे ही बता पाऊंगा टॉस के बाद कि क्या चेंज हो रहा है। बाकी ये मेरी है एक है बिल्कुल सेफ टीम। अब मैं आपको एक दो मेरी ग्रैंड लीग की रिस्की टीम दिखा देता हूँ। ये है मेरी टीम नंबर वन जो रिस्की है ग्रैंड लीग की, जिसमें मैंने जितेश शर्मा और प्रभ सिमरन सिंह को ले लिया विकेट कीपर में, पृथ्वी शॉ को ले लिया बैटिंग में, ऑलराउंडर में Mitchell Marsh, Axar Patel, Liam Livingstone, Sumit Kumar को लिया है और बॉलिंग के अंदर अर्शदीप सिंह, कुलदीप यादव, कागिसो रबाडा और एनरिक नोकिया को लिया है। और मैंने कप्तान बनाया मिचेल मार्श को और वाइस कप्तान बनाया लियाम लिविंगस्टन को। और मैंने यहाँ पे एक डिफरेंशियल प्लेयर सुमित कुमार को पिक किया और दूसरा डिफरेंशियल प्लेयर प्रभ सिमरन सिंह को भी लिया है। बाकी सारे सेम है, बस दो प्लेयर चेंज कर दिए। यहाँ पे सुमित कुमार और प्रभ सिमरन सिंह दो रिस्की प्लेयर ले लिए और कप्तान मिचेल मार्श को बना दिया और वाइस कप्तान बना दिया लियाम लिविंगस्टोन को। ये है मेरी दूसरी रिस्की टीम या पहली रिस्की टीम हम मान के चल सकते हो। अगर आप इसमें कुछ चेंज करना चाहो, सुमित कुमार को भी वाइस कप्तान से दे सकते हो ग्रैंड लीग के अंदर आप एक्स्ट्रा रिस्क लेने के मूड में हो। बाकी मेरी कोई रिकमेंडेशन नहीं है भाई, क्योंकि पहला ही मैच खेलेगा, लेकिन मेरे को पता है बैटिंग बॉलिंग दोनों करता है और रिसेंट में इनका जो नेट सेशन था उसके अंदर भी काफी अच्छा परफॉर्मेंस था, उस वजह से मैं आपको एक आधा रिस्क लेने के लिए बोल रहा हूँ। उसके बाद हमारे पास है एक और ग्रैंड लीग की रिस्क टीम जिसके अंदर ऋषभ पंत और जॉनी बेरिस्टो है। बैटिंग के अंदर है डेविड वार्नर और पृथ्वी शॉ, ऑलराउंडर में Mitchell Marsh, Axar Patel, Sam Curran और लियाम लिविंगस्टोन और बॉलिंग में कुलदीप यादव, एनरिक नोकिया और खलील अहमद। यहाँ पे मैंने लियाम लिविंगस्टन को कप्तान बनाया और अक्षर पटेल को वाइस कप्तान बनाया। यहाँ पे अगर जॉनी बेरिस्टो ना खेले तो आप ले सकते हो सिकंदर रजा को, अगर जॉनी बेरिस्टो को ना लेना चाहो तो आप ले सकते हो किसको, शिखर धवन को। यहाँ पे ये चेंज कर सकते हो। ये मेरी ग्रैंड लीग की दूसरी रिस्की टीम है।
एक और रिस्क की टीम दिखा देता हूँ, ये फुल हंड्रेड परसेंट रिस्क की टीम है, इसको फॉलो करने की जरूरत नहीं, बस मैं आपको आइडिया दे रहा हूँ। विकेट कीपर में प्रभसिमरन सिंह है, बैटिंग में डेविड वार्नर, शिखर धवन है, ऑलराउंडर में मिचेल मार्श, अक्षर पटेल, सैम करन और लियाम लिविंगस्टोन, और बॉलिंग के अंदर कुलदीप यादव, कागिसो रबाडा, एनरिक नोकिया और हरप्रीत बराड़ है। कप्तान मैंने प्रभसिमरन सिंह को बनाया, वाइस कप्तान मैंने हरप्रीत बराड़ को बनाया कि पंजाब जीते और पंजाब ऐसी जीते कि टॉप ऑर्डर का एक बैट्समैन धमाके उठा दे और हरप्रीत बराड़ तीन चार विकेट निकाल के ले जाए, उस लॉजिक से टीम बनाई है। ये भी एक ग्रैंड लीग की रिस्क की टीम है। अब आपको वो चीज़ें फिर से दिखा देता हूँ। ये जो रिस्क की टीम है ये है रिस्क की टीम नंबर तीन, ये है हमारी रिस्क की टीम नंबर दो, यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, ये हमारी रिस्क की टीम नंबर एक, आप यहाँ पे देख सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे अपनी है एक सेफ टीम जो मैंने अभी बनाई है। बाकी फाइनल जो टीम हो गई ना भाई, वो मैं टेलीग्राम पे दे पाऊंगा टॉस के वक्त, ये चीज़ ध्यान रखना, टॉस होने के बाद टेलीग्राम पे ही मिलेगी फाइनल टीम। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर लेना। एक चीज़ और, अभी तक अगर My11Circle App को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लो, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। स्टार्टिंग ही एक करोड़ से है, दो करोड़ प्राइस भी हो सकता है, तीन करोड़ भी हो सकता है, यानी प्राइस बढ़ता जाएगा थ्रू आउट द आईपीएल, ये चीज़ ध्यान रखना। और एक चीज़ और ध्यान रखना कि इस खेल के अंदर वित्तीय जोखिम है और आदत भी लग सकती है, तो सोच समझ के खेलना। धन्यवाद।